देख भाई, nokia अपने upcoming four G feature phone के बारे में तो बताता कुछ है नहीं, हम लोगों को ही इधर उधर से मैनेज करना पड़ता है। तो फिलहाल एक इन्फॉर्मेशन हाथ लगा है दोस्तों, nokia दो four G feature phone launch करने वाला है जिसका Tina लिस्टिंग भी आ चुका है। तो क्या नाम होने वाले हैं दो upcoming Nokia four G feature phone का, उसके साथ साथ क्या है इसके डिटेल्स, ये सारे में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो दोस्तों रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो का अंत तक देखें। और इस चैनल पर अगर आप नए हैं दोस्तों और इसी तरह का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो रिक्वेस्ट है इस चैनल के साथ आप जुड़े रहने के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें। तो पहले क्वेश्चन का answer Nokia upcoming four G feature phone होने वाले हैं Nokia T A one three eight nine और Nokia T A one three seven three. ये फिलहाल मॉडल नंबर से ही पहचाना जा रहा है। Nokia इसका क्या नाम होने वाले हैं Tina लिस्टिंग में नहीं बताया है। अगर इस दोनों फोर जी फीचर फोन के कुछ फीचर डिटेल्स और स्पेसिफिकेशन डिटेल्स की बात करें तो दोस्तों लगभग आपको same to same specification details दोनों में ही मिलने वाले हैं। तो यहाँ जो आपको डिस्प्ले साइज मिलने वाले हैं वन पॉइंट सेवन इंचेस का, जो कि T F T type display होने वाले हैं। रेजोल्यूशन आप स्क्रीन के ऊपर देख ही सकते हैं। बैटरी आपको हूबहू दोनों में ही सेम टू सेम मिल जाएगा, one zero two zero M H का होने वाले हैं। यहाँ दोस्तों आपको दो हज़ार कॉन्टैक्ट सेविंग ऑप्शन दिया जाएगा। यहाँ आपको जो कीपैड दिया जाएगा टी नाइन टाइप कीपैड होने वाले हैं। कीपैड में आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा दोस्तों, आपको एक में थोड़ा सा अलग और दूसरे में थोड़ा सा आपको स्क्वायरिश मॉड्यूल के साथ यह देखने को मिल रहा है। और बात करें Nokia one three eight nine के कैमरा डिटेल्स की दोस्तों, तो यहाँ आपको कोई कैमरा देखने को नहीं मिलेगा। On the other hand Nokia one three seven three में आपको रियर साइड में कैमरा दिया जा रहा है। फिलहाल आप दोनों Nokia upcoming four G feature phone का लुक, डायमेंशन और वेट स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं दोस्तों। कलर वेरिएंट किस तरह का होने वाला है दोस्तों आपको यहां भी देखने को मिल रहा होगा। और बात करें Nokia one three eight nine और Nokia one three seven three के RAM, internal storage variant details, उसी के साथ साथ एक्सपेंडेबल स्टोरेज डिटेल्स की, तो यह आपको thirty two G B expandable slot दिया जाएगा। आपको इंटरनल स्टोरेज एक सौ बीस एम बी का दिया जाएगा दोस्तों, और रैम आपको पाँच सौ बारह एम बी का दिया जाएगा। अब दोस्तों इस दोनों upcoming four G feature phone में जो आपको बैंड टाइप सपोर्टेबिलिटी मिलेगा ये स्टैंडर्ड होने वाले हैं। W C D M A, G S M, उसी के साथ साथ एल टी सपोर्टेबिलिटी आपको दिया जाएगा। फिलहाल इसमें आपको YouTube, WhatsApp, Facebook जैसे ऐप चलाने को मिलेगा कि नहीं इसके ऊपर कोई इंफॉर्मेशन नहीं दिया गया है। एट the end दोस्तों आप जरूर जानना चाहेंगे क्या ये इंडिया में लॉन्च हो सकता है, उसी के साथ साथ इंडिया प्राइसिंग क्या होने वाले हैं, तो ये सारे मेरे अजम्पशंस होंगे दोस्तों। चाइना में दोस्तों ये दोनों Nokia four G feature phone का Tina लिस्टिंग आ चुका है, मतलब ये चाइना में बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाले हैं। उसके दो एक महीने बाद आप जरूर इसको आप इंडिया में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर प्राइस डिटेल्स की बात करें तो दोस्तों Nokia T A one three eight nine आपको लगभग अढ़ाई हजार के अंदर इंडिया में खरीदने को मिल सकता है और Nokia T A one three seven three आपको लगभग तीन से चार हजार के अंदर इंडिया में मिल सकता है। तो ये थे दोस्तों Nokia upcoming four G feature phone Nokia T A one three eight nine और Nokia T A one three seven three के कुछ डिटेल्स। होप ये सारे इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल साबित हुआ होगा। अगर है तो किसी सोशल प्लेटफॉर्म में इस वीडियो को जरूर शेयर करें। चलिए दोस्तों नो मोर बकबक, वीडियो को यहीं पे कंक्लूड करते हैं।